नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका दोस्त मान वर्गा और आप देख रहे हैं gk with bhanu चैनल। साथियों, आज शिक्षा विभाग से एक latest update निकल करके आ रही है, जहां मध्य प्रदेश के समस्त शिक्षकों का ग्रीष्मकालीन अवकाश पर लग सकती है रोक। साथियों, किस वजह से रोक लग सकती है, ये संपूर्ण जानकारी जानेंगे हम इस वीडियो के अंतर्गत। आप इसी प्रकार से शिक्षा विभाग से संबंधित latest update के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल पर प्रतिदिन latest update प्रसारित होती रहती हैं। साथियों, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए अब हम इस खबर को जानते हैं डिटेल में। तो साथियों, नई दुनिया ने इस खबर को प्रसारित किया है बड़ी प्रमुखता के साथ, जैसे कि प्रस्ताव <clears throat> खबर में निकल करके आ रहे, आयुक्त लोक शिक्षण ने शासन को भेजा है प्रस्ताव, इसी माह होगा फैसला। प्रस्ताव में पौने चार लाख शिक्षकों को नहीं मिलेगी गर्मियों की छुट्टी। हालांकि इस सत्र में भी अगर देखा जाए, सत्र 2022-23 में भी स्कूल 26 मई से प्रारंभ हो गए थे, जहां 9 या 10 तारीख से स्कूल खुलते थे शिक्षकों के। तो ऑलरेडी मध्य प्रदेश के जितने भी शिक्षक साथी हैं तो उनके इस वर्ष भी ग्रीष्मकालीन अवकाश में स्कूल खुल गए थे और जो अवकाश थे वो पहले से ही लैप्स हो गए थे बहुत सारे। उसकी जगह भी गवर्नमेंट ने मध्य प्रदेश के शिक्षकों को अर्जित अवकाश नहीं दिए हैं और छुट्टी के दौरान ही कार्य कराए थे। तो साथियों, इस वर्ष भी चुनावी वर्ष है और इस कारण से या कोई अन्य कारण है जिस वजह से मध्य प्रदेश के जितने भी शिक्षक हैं उनके ग्रीष्मकालीन अवकाश पर लग सकती है बैन। क्या है पूरी खबर, जैसे कि इसे हम जानते हैं, ग्रीष्म हेडिंग में इसमें दिया गया है ग्रीष्म अवकाश की जगह अर्जित अवकाश देगी सरकार। तो साथियों, अर्जित अवकाश जो कि वन थर्ड मिलता है, यानी तीन कार्य दिवस पर एक अर्जित अवकाश मिलता है। यानी आपने 45 दिन कार्य किया है तो उसका तीन दिन का आपको 15 दिन का अवकाश, अर्जित अवकाश मिलेगा और यह 15-15 दिन करके सत्र में दो बार ले सकते हैं, जनवरी से और जुलाई और जुलाई से अगले 15 दिन का अर्जित अवकाश आप दिसंबर तक ले सकते हैं। तो साथियों, पहले हम इस खबर को जानते हैं, फिर इस पर थोड़ा सा विश्लेषण करेंगे। जैसा कि साथियों, खबर निकल करके आ रहे हैं, प्रदेश में तीन लाख इकहत्तर हजार पाँच सौ शिक्षकों को गर्मी की छुट्टी नहीं मिलेगी। राज्य सरकार इसके लिए बदले शिक्षकों को अर्जित अवकाश ईएल देने पर विचार कर रही है। आयुक्त तो लोक शिक्षण संचालनालय के शासन को प्रस्ताव भेज दिया है, इस पर इसी माह फैसला हो सकता है। तो साथियों, इसका प्रस्ताव बना करके सरकार के पास भेज दिया गया है आयुक्त मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग के, और इस पर फैसला इसी माह फरवरी में आ सकता है। हम इस पर latest update लेकर के आएंगे, क्या डिसीजन रहा है। आगे खबर आ रही है कि इसलिए पड़ी जरूरत, तो प्रदेश के इस साल सरकारी स्कूल में 16 जून से खुलते हैं, लेकिन अगस्त तक समय शिक्षकों की ट्रेनिंग, छात्रवृत्ति, निःशुल्क किताब, साइकिल वितरण, ड्रेस वितरण और स्वतंत्रता दिवस समारोह आदि की में गुजर जाता है। ऐसे में सितंबर तक पढ़ाई का माहौल बन पाता है, इसलिए गर्मी की छुट्टी ना दे करके सभी काम पहले ही निपटा लिए जाएंगे और 16 जून से ही पढ़ाई शुरू हो जाएगी। तो साथियों, देखा गया है कि ऐसा भी समझ में आ रहा है कि इस बार नवीन शैक्षणिक सत्र शीघ्र ही शुरू होगा और इसमें नई शिक्षा नीति लागू कर रहे हैं। तो संभवतः इस वजह से ये कार्य पहले से ही निपट जाएंगे और उसके बाद 16 जून से छात्रों को स्कूलों में बुला करके उनकी अध्यापन कार्य प्रारंभ हो जाएंगे। और गैर शैक्षणिक कार्यों में जहां शिक्षक लगे रहते हैं तो वो ऑलरेडी पहले से इन गर्मियों में निपट जाएंगे। जो शिक्षक साथी गर्मियों में अवकाश के दौरान कार्य करेगा तो उसे अर्जित अवकाश की पात्रता रहेगी। आगे देखते हैं, यहाँ पर <clears throat> जैसा कि दिया गया है, अभी मिलती थी 36 छुट्टियां। शिक्षकों को अभी मई और जून माह में एक से डेढ़ माह का ग्रीष्मकालीन अवकाश दिया जाता था। 13 आकस्मिक अवकाश सीएल और 3 वैकल्पिक अवकाश जो ओएल दिए जाते थे और 10 दिन का फुल पे मेडिकल और 10 दिन half day half pay medical दिया जाता था। अन्य विभागों के कर्मचारियों को ग्रीष्मकालीन अवकाश न देकर के साल में दो बार पंद्रह पंद्रह दिन की ईएल दी जाती हैं। तो यही रूल्स अब शिक्षा विभाग पर भी लागू कर रहे हैं। अब इसमें शिक्षक जो देखते हैं उनकी प्रतिक्रिया क्या आती है, साथियों हमारे हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर कीजिए अपने शिक्षक साथियों के साथ, क्योंकि यह वीडियो अधिक से अधिक लोगों के पास पहुंचे और गवर्नमेंट तक भी आपकी बात पहुंच सके। तो साथियों, जैसे कि शिक्षक भी तैयार हैं, इसमें जहां शिक्षकों ने भी सहमति जताई है, ग्रीष्म अवकाश खत्म करने को लेकर के शिक्षक संगठन भी तैयार है। Madhya Pradesh Shikshak कांग्रेस के प्रवक्ता आशुतोष पांडे कहते हैं कि जैसे भी स्कूल स्कूल चले हम और अभियान अंतर्गत उत्तर पुस्तिका जांचने, जनगणना, पशुपालन, मतदाता मत मतदाता परिचय पुनरीक्षण कार्य सहित अन्य अभियान के कारण शिक्षकों को ग्रीष्म अवकाश का पूरा लाभ नहीं मिल पाता है। ईएल मिलने से ये फ़ायदा होगा कि जब शिक्षक को ज़रूरत पड़ेगी तब उसे छुट्टी मिल सकती है। तो साथियों, जो शिक्षक संगठन के जो पदाधिकारी हैं उन्होंने इस पर सहमति दी है कि ये काम तो ऑलरेडी ग्रीष्मकालीन अवकाश के दौरान चलते ही रहते हैं और उन्हें ईएल भी नहीं मिलती है, तो इसके साथ वह ये कार्य भी करेंगे और उन्हें ईएल का भी लाभ मिल जाएगा। सात साल में दी गई है ईएल। तो साथियों, यहाँ पर और भी कुछ जैसे कि उन्नीस सौ छियानवे से लेकर के 2003 में 10 अर्जित अवकाश दिए जाते हैं प्रतिवर्ष, तो इससे रिलेटेड ये कुछ खबरें और है। और जैसा कि यहाँ पर हम एक खबर और इसमें जानते हैं, ग्रीष्म अवकाश की जगह अर्जित अवकाश देगी सरकार। जैसा कि प्रस्ताव आया है, शिक्षकों को ग्रीष्मकालीन ट्रेनिंग को देखते हुए आयुक्त लोक शिक्षण की ओर यह प्रस्ताव आया है कि विचार कर निर्णय लेंगे, ये कहा है स्कूल शिक्षा विभाग के सचिव दीप्ति गौड़ मुखर्जी द्वारा इस प्रकार का स्टेटमेंट दिया गया है कि प्रस्ताव तो आया है और उस पर अभी मंथन चल रहा है। अब जैसे कि मध्य प्रदेश में लेक्चरर की संख्या देखा जाए तो साढ़े पाँच हज़ार है, उच्च श्रेणी शिक्षक बत्तीस हज़ार के करीब है, सहायक अध्यापक एक लाख तीस हज़ार, वहीं पैंतालीस हज़ार सहायक शिक्षक हैं। High school, higher secondary school प्राचार्य पचपन सौ के करीब हैं। वहीं वरिष्ठ अध्यापक की बात करें तो यहाँ पर तैंतीस हज़ार पाँच सौ उच्च माध्यमिक शिक्षक हैं, अध्यापक अस्सी हज़ार है, वहीं संविदा शिक्षकों की संख्या है चालीस हज़ार के करीब। तो इस प्रकार से ये मध्य प्रदेश के चार लाख के करीब जो शिक्षक हैं उन्हें गर्मी में मिलने वाला ग्रीष्मकालीन अवकाश प्रभावित हो सकता है। सरकार इस पर जो अर्जित अवकाश देने के लिए तैयारियां बना रही है। आपको क्या लगता है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं इसी प्रकार से शिक्षा विभाग से संबंधित latest update के लिए।